हमारे एक आदिवासी परिवार के गृह प्रवेश के कार्यक्रम में उनके घर भी गया था। उस आदिवासी परिवार ने मुझे, मेरी बहन ने खुशी से खीरी भी खिलाई।
भारत के वज़ीर आज़म की बर्थडे हो और वो हमारे पंजाबी में कहते हैं दुनिया में थरथली मच गई है। वो इस सेंस में कि इटालियन प्राइम मिनिस्टर जो है वो मुबारकबाद भेज रही है और भी सुना दुनिया के लीडर्स जो हैं उन्होंने लेटर्स शेटर्स भेजे हैं। The question is why Narendra Modi is so relevant internationally? क्यों, ये क्या वजह है?
आपकी जरूरत है भारत के साथ रिलेशनशिप, भारत की जरूरत नहीं है आपके साथ रिलेशनशिप। ये हम इस चीज को रियलाइज नहीं कर रहे। आप सर्वाइवल मोड में हैं, वो तरक्कियों पर जा रहे हैं। सर्वाइवल मोड में आपको सबसे पहले फाइनेंशियल इंस्टेबिलिटी आपकी है, पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी आपकी है, उनकी नहीं है।
मुस्लिम उम्मा है जहां पर अभी कुछ दिन पहले झड़प हुई है। आपका और पाकिस्तान का क्या मुस्लिम उम्मा का ताल्लुक है? आप जानते हैं कि कितने रफ दोनों के बीच ताल्लुकात हैं? और ये वही मुस्लिम उम्मा है जो एक दूसरे के गले काट रहे हैं। ये वही उन्हीं मुसलमानों की बात कर रहे हैं खामनाई के जो एक दूसरे के ऊपर बम, बमबारी कर रहे हैं।
हमारे पास क्या है? हमारे पास आज भी भुट्टो जिंदा है, हमारे पास आज भी दे, दे, देख लें आप हमारे जो हालात आईएमएफ के घुटनों पर पड़े हैं, रगड़ नाक रगड़ रहे हैं आप, और उसके अंदर भी इंडिया का इन्फ्लुएंस है। आपको इंडिया आईएमएफ का पैकेज जो जलीलो ख्वार करके देना सारी इंडिया की मर्जी से हो रहा है।
जॉर्जिया मेलोनी है, जॉर्जिया मेलोनी का मुबारकबाद भेजना नरेंद्र मोदी को, why, what's the point in this?
नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अपना 74 जन्मदिन मना रहे हैं। देश विदेश से PM modi को बधाई देने वालों की कतार लगी हुई है। इसी बीच रूस और ऑस्ट्रेलिया के बधाई संदेशों ने सभी को हैरान कर दिया है। रूस और ऑस्ट्रेलिया ने PM modi को हिंदी में बधाई दिया। भारत में तैनात रूसी राजदूत ने कहा कि PM modi रूस के सच्चे दोस्त हैं। रूस और भारत की रणनीतिक साझेदारी के कट्टर समर्थक हैं। हम प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को 74 जन्मदिन की शुभकामनाएं देते हैं। रूसी राजदूत ने प्रधानमंत्री मोदी को सफलता की मंगल कामनाएं देते हुए कहा कि PM modi स्वस्थ रहें और चिरंजीवी रहें। ऑस्ट्रेलिया के राजदूत ने लिखा कि प्रधानमंत्री मोदी को जन्मदिन की ढेर सारी शुभकामनाएं। हम आपके अच्छे स्वास्थ्य की कामना करते हैं। मुझे विश्वास है कि आपके नेतृत्व में ऑस्ट्रेलिया भारत की साझेदारी नई ऊंचाइयों तक पहुंचेगी। अपने जन्मदिन पर उड़ीसा को सुभद्रा योजना की सौगात देने आए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इस अवसर पर अपनी माताजी को भी याद किया। PM modi ने कहा कि वो आज एक आदिवासी परिवार के गृह प्रवेश में गए, जिन्हें पीएम आवास योजना से घर मिला। उस परिवार ने उन्हें खीर खिलाई। जब वो खीर खा रहे थे तब उन्हें अपनी माताजी की याद आ गई। PM modi ने कहा कि जब मेरी माँ जीवित थी तो मैं जन्मदिन पर हमेशा माँ का आशीर्वाद लेने जाता था। माँ मेरे मुंह में गुड़ खिलाती थी। माँ तो नहीं है, लेकिन आज एक आदिवासी माँ ने मुझे खीर खिलाकर मुझे जन्मदिन पर आशीर्वाद दिया।
भारत के वज़ीर आज़म की बर्थडे हो और वो हमारे पंजाबी में कहते हैं दुनिया में थरथली मच गई है। वो इस सेंस में कि इटालियन प्राइम मिनिस्टर जो है वो मुबारकबाद भेज रही है, और भी सुना दुनिया के लीडर्स जो हैं उन्होंने लेटर्स शेटर्स भेजे हैं। The question is why Narendra Modi is so relevant internationally, क्यों, ये क्या वजह है? और डोमेस्टिकली आप देखें तो बीजेपी जो है उसने एक मोमेंटम बिल्ड कर दिया है, माहौल बना दिया है कि जी नरेंद्र मोदी जी की बर्थडे है, और उसमें फिर वो जिसे वो कहते हैं ना 74 years, it doesn't look like 74 by the way, 74 years के हैं और he is inspiration for the peace of for the world. अच्छा, ये जो बातें वो कर रहे हैं, he is inspiration for the peace for the world, कि अब फॉर एग्जांपल जो जॉर्जिया मेलोनी है, जॉर्जिया मेलोनी का मुबारकबाद भेजना नरेंद्र मोदी को, why, what's the point in this? कि जी नरेंद्र मोदी साहब आपको मुबारकबाद हो, मुझे ये उम्मीद है कि इटली और भारत के जो जो फ्रेंडशिप एंड कोलैबोरेशन है ये नेक्स्ट लेवल पे जाएगी। ठीक है, आपको पता है इंडिया के अंदर बड़ी मीम्स भी बनती हैं मोदी साहब की और क्या नाम है उसका जो जॉर्जिया मेलोनी की। और मुझे याद है लास्ट टाइम जब नरेंद्र मोदी जी सेवन में थे तो वो जिस अंदाज से जॉर्जिया मेलोनी मिली इनसे, तो that was you know considered, वो जिसे कहते हैं ना to have good vibes, not in otherwise जैसे पब्लिक उसको लेती है मीम्स के चक्कर में, वो नहीं। और इन सेम फैशन आपको याद होगा कि ऋषि सुनक जो कि बरतानिया के वज़ीर आज़म थे उस वक्त, वो भी मिले, तो वो जिस अंदाज से मिले तो उन्होंने वो हेडलाइंस बन गई कि जैसे वो उनके ऊपर गिरने वाले थे। तो इस तरह की डिस्कशन चली और नरेंद्र मोदी को जॉर्जिया मेलोनी किस तरह वेलकम कर रही थी एंड ऑल दैट। ये जो इम्पोर्टेंट चीज़ मैं आपको बताना चाह रहा था कि बीजेपी ने नरेंद्र मोदी की बर्थडे को एज ए उसको जिसे कहते हैं ना कि बड़े अपस्केल लेवल पे ले गए हैं कि उसको दुनिया के अमन से जोड़ दिया, ठीक है, उसको इस चीज़ से जोड़ दिया कि आप जो हैं दुनिया के लिए इंस्पिरेशन है, ठीक है, सारे का सारा मीडिया, सारे की सारी जो लीडरशिप है, ठीक है जी, आ, आ, वो है। और नरेंद्र मोदी जो है वो अपनी बर्थडे के ऊपर ओडिशा के अंदर एक स्लम का जो है उसका मतलब बैकवर्ड एरिया या कह लें या उसको जहाँ दूसरा चीज़ें नहीं हैं, अच्छी चीज़ें नहीं हैं, वहाँ पे जो है वो जाएंगे, वहाँ पे कोई आई थिंक कोई कोई प्रोग्राम है वो उन्होंने शुरू करना है। बहरहाल अब द क्वेश्चन ये है कि इस बर्थडे को इस नेक्स्ट लेवल पे लेके चले जाना, ठीक है, और कहना जी कि नरेंद्र मोदी एक डिसिसिव विजनरी लीडर है जो अमन के लिए, दुनिया के लिए अमन के लिए बड़ा, ये भारतीय जनता पार्टी है, ठीक है। वो कहते हैं जी कि एक बंदा जो 1950 में पैदा हुआ गुजरात के अंदर, वडनगर के अंदर, उसने गुजरात का चीफ मिनिस्टर रहा है बारह साल, फिर अब वो तकरीबन इतने साल ही ग्यारह साल के करीब उसका अरसा हो गया वो प्राइम मिनिस्टर है। So he is he is a messenger of peace, he is an inspiration for peace and empathy. So मुझे ऐसा लग रहा है that the BJP and the entire party, they want to make him a bigger thing, they want to bring it like वो इंडिया का एक नया मॉडल लेके आना चाहते हैं। Uh, एक वो जो अब अब फॉर एग्जांपल अमित शाह ने ये कहा कि he has a vision for new India, ठीक है, या इस तरह की चीज़ उन्होंने उनके बारे में की for the public welfare and all that. So मुझे ऐसा लग रहा है कि वो जो ये जो वो कह रहे हैं जी inspiration for peace and empathy की नरेंद्र मोदी जी बात करते हैं, मुझे ऐसा लग रहा है कि they want to craft an image of Modi, वो मोदी का एक ऐसा इमेज क्राफ्ट करना चाहते हैं कि वो जो इंडिया के फोर फादर्स थे उस इमेज तक उसको लेके आना चाहते हैं, ठीक है। और जैसे नए इंडिया की बात किया है, नए इंडिया क्या है, for example what is new India, ठीक है, new India is all about you know divorcing India from the past. क्या ये है कि जो माजी में था उससे पीछे हट जाए, ठीक है। फॉर एग्जांपल जो ट्रांसफॉर्मेशन डेवलपमेंट, वो तो चलो एक साइड पे चीज़ें हैं, लेकिन द पॉइंट here is वो जो ट्रांसफॉर्मेशन डिवोशन वो सारा कुछ अपनी जगह पे, लेकिन जैसे फॉर एग्जांपल ऑल ये जितनी भी माजी के फॉर एग्जांपल नेम चेंज करना या ओनरशिप लेना।
आपकी जरूरत है भारत के साथ रिलेशनशिप, भारत की जरूरत नहीं है आपके साथ रिलेशनशिप। ये हम इस चीज को रियलाइज नहीं कर रहे। आप सर्वाइवल मोड में हैं, वो तरक्कियों पर जा रहे हैं। सर्वाइवल मोड में आपको सबसे पहले फाइनेंशियल इंस्टेबिलिटी आपकी है, पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी आपकी है, उनकी नहीं है। वो इस चीज को पाकिस्तान के रिलेशनशिप को या आपको ब्लेम करके उसका पॉलिटिकल फायदा तो वो उठाते हैं इलेक्शन के दौर में, लेकिन आप बुरे तरीके से पिस रहे हैं, गुर्बत की चक्कियों में पिस रहे हैं। आपकी जरूरत है इस वक्त भारत के साथ अच्छे रिलेशनशिप और ट्रेड आपकी जरूरत है। आ, आप सबसे एक तो उनको देखें, आपने कहा हमने उन्हें सजा दे दी, हमने उनको घर में नजर बंद कर दिया, लेकिन उसकी कई वीडियोस मौजूद हैं कि वो लोगों के साथ घूम रहे हैं, वो अंडर पुलिस प्रोटेक्शन है, इधर किसी यूनिफॉर्म एजेंसी उनको प्रोटेक्शन दे रही है, वो सरेआम घूम रहे हैं, जलसों में तकरीरें कर रहे हैं, तो जाहिर उनको तकलीफ होगी। तो मैं वही बता रहा था कि हम जो कहते हैं उस पर अमल नहीं करते। आपको चाहिए कि इस, इस बात को सीरियस लें। जब आप इन चीजों को सीरियस लेंगे, दूसरी पार्टी इसको देखेगी। आपको आपका एतमाद का फैक्टर है, फैक्टर है इस वक्त। आप उनको बिल्कुल आपके ऊपर किसी किस्म का एतमाद नहीं है, क्योंकि कई दफा जिस तरह कारगिल हुआ, कई इस तरह के और वाकयात हुए जिसके साथ इस तरह की जो वो फिजा है वो क्रिएट हो चुकी है। लेकिन मेरे ख्याल में सबसे पहले तो आपको विल शो करनी होगी, आपको अपना, अपना सीरियसनेस शो करना होगा और उसके लिए किया जा सकता है।
बिल्कुल।
डिप्लोमेटिक नॉर्म्स होते हैं, डिप्लोमेटिक तरीकाकार होते हैं। आप हर चीज को अभी तक मेरे ख्याल में जाती तौर पे पूछें तो अभी तक we are not serious about it, but we have to become serious. अभी तक तो हम पाकिस्तान की ना सियासत, ना जमहूरियत और ना ही मुआशियत के बारे में सीरियस हैं, लेकिन जब हम चीजों चीजों को सीरियस लेना शुरू करेंगे तो नजर आना शुरू।